Hey hi guys, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे bitcoin के प्राइस मूवमेंट के बारे में कि किस तरह पे bitcoin का प्राइस परफॉर्म कर सकता है, and also we will discuss about Ethereum कि किस तरह अभी ethereum आने वाले टाइम के अंदर काफ़ी अमेजिंग परफॉर्मेंस कर सकता है। सो, ऐसे क्या अपडेट्स हो रहे हैं ethereum के अंदर, क्या ethereum वाकई उस लेवल पर अभी परफॉर्म कर सकेगा या फिर नहीं। सो, हम इन सब चीज़ों को डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिए। एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है देन जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए and also turn on the post notification to never miss an update. So without wasting any more time, let's quickly get dive into the video. So सबसे पहले अगर हम bitcoin के बारे में बात करें तो bitcoin का प्राइस अभी नियरली 32,700 डॉलर चल रहा है। एंड अगर हम bitcoin की ही बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि bitcoin का प्राइस अभी यहाँ से कुछ क्रैश हो रहा है। दो दिन पहले हमें bitcoin के प्राइस के अंदर कुछ रिकवरी देखने को मिल रही थी। bitcoin का प्राइस नियरली 36,000 डॉलर जाकर आया है, बट अगेन हमें वहां पर कुछ रिजेक्शन देखने को मिली है। एंड अगेन bitcoin का प्राइस नियरली 32,500 डॉलर अराउंड चल रहा है। सो, अगर हम इस चार्ट की बात करें सो एज यू कैन सी यहाँ पर हमारा बोलिंगर बैंड है एंड यहाँ पर जो नीचे लाइन है this is Bollinger band width. So जब भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बोलिंगर बैंड विड्थ नीचे की ओर टच करती है then at that time Bollinger band ऊपर की ओर एक्सप्लोड कर रहा है। यही यहाँ पर इसने टच किया एंड आफ्टर दैट अगेन यहाँ पर हमें एक बड़ा मूव देखने को मिला कि bitcoin के प्राइस के अंदर हमें काफी बड़ा क्रैश देखने को मिला था। एंड अगेन हमें यही चीज देखने को मिल सकती है कि बोलिंगर बैंड विड्थ अभी 0.15 हो रही है, विच मीन्स कि जो ये विड्थ है ये काफी ज्यादा कम हो रही है, जिसके चलते हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें यहाँ पर एक अच्छा प्राइस मूवमेंट देखने को मिल सकता है, वेदर इट्स अपसाइड और डाउन साइड, बट यहाँ पर हमें एक अच्छा प्राइस मूवमेंट देखने को मिल सकता है। मूविंग ऑन, अगर हम बात करें कि क्या bitcoin का प्राइस अभी यहाँ से सिर्फ नीचे की ओर क्रैश ही होगा या फिर अभी बुल रन बाकी है, so in my opinion definitely अभी बुल रन बाकी है। But as we all know that after a certain period of time हमें bitcoin के प्राइस के अंदर करेक्शन भी देखने को मिलता है एंड वही चीज़ अभी हमें पास्ट नियरली 50 डेज से देखने को मिल रही थी। एंड अगर हम वाइकॉफ पैटर्न की बात करें कि bitcoin वाइकॉफ पैटर्न के अकॉर्डिंग किस तरह भी परफॉर्म कर रहा है, so as you can see यहाँ पर एग्जैक्टली हमें सेम सिनेरियो देखने को मिल रहा है एंड यहाँ पर अभी हमें स्प्रिंग देखने को मिला है एंड इन केस यहाँ पर एक्चुअली हमें स्प्रिंग देखने को मिला है देन इन दैट सेंस यहाँ पर हमें bitcoin के प्राइस के अंदर काफी अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल सकती है एंड bitcoin का प्राइस नियरली 40 टू 50,000 डॉलर तक जा सकता है। एंड इन केस ऐसा होता है देन डेफिनेटली जो ओल्ड कॉइन्स है वो भी काफी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं।
एज we all know कि अभी ओल्ड कॉइन्स के अंदर हमें काफ़ी बड़ा करेक्शन देखने को मिला था। रीजन इसके bitcoin की डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी, बट यही इन केस bitcoin की डोमिनेंस वहां से गिरती है एंड ओल्ड कॉइन के अंदर अगर हमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है देन एट दैट टाइम आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी अर्निंग अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। यही अगर हम बात करें ethereum के बारे में कि ethereum अभी किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, क्या अपडेट्स आ रहे हैं ethereum के अंदर एंड क्या ethereum यहाँ से नियरली फाइव टू टेन थाउजेंड डॉलर भी जा सकते हैं या फिर नहीं। So as you can see यहाँ पर अभी हमें डिसेंडिंग चैनल फॉर्म होता हुआ नजर आ रहा है एंड जो डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न होता है वो यूजुअली एक बियरिश साइन होता है, जिसके चलते हमें यहाँ पर डाउनवर्ड मूवमेंट देखने को मिल सकती है। But this time it's not confirm yet कि यहाँ से ethereum का प्राइस सीधा डंप ही होगा। इनकेस bitcoin यहाँ पर कुछ रिकवरी शो करता है, इनकेस bitcoin का प्राइस यहाँ से पंप होता है, then at that time we can expect कि bitcoin के प्राइस के साथ साथ हमें ethereum का प्राइस भी पंप होता हुआ नजर आए। रीजन इज कि ethereum के अंदर हमें काफी अच्छे अपडेट्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ ऐसे अपग्रेड्स हो रहे हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके चलते जो ethereum है वो काफी ज्यादा ईजी हो जाएगा। यहाँ पर जो ethereum 1559 वर्जन है वो इसका जल्दी लॉन्च हो सकता है एंड जो इसकी एक्सपेक्टेड डेट है दैट इज 4 August. जो इसकी प्रीवियसली एक्सपेक्टेड डेट थी that was fourteen of July, but as of now यहाँ पर जो डेट है वो आगे की ओर शिफ्ट कर दी गई है बिकॉज यहाँ पर कुछ ब्लॉक्स थे, इनकेस उतने ब्लॉक्स यहाँ पर बन जाते हैं देन आफ्टर दैट हमें यहाँ पर ethereum का लंदन hard fork देखने को मिलने वाला है। बट राइट नाउ ये hard fork अभी नहीं हो सकता। रीजन इसकी ये ब्लॉक्स अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं एंड इट इज एक्सपेक्टेड कि 4 अगस्त के आसपास ये ब्लॉक कंप्लीट हो जाएगा एंड आफ्टर दैट हमें इसका hard fork देखने को मिलने वाला है। एंड जैसे ही ethereum के अंदर हमें लंदन hard fork देखने को मिलेगा डेफिनेटली इसके अंदर हमें एक अच्छा स्पाइक अप देखने को मिल सकता है। रीजन इज कि जो ethereum है उसकी स्केलेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, जो ethereum के ऊपर गैस फी चार्ज होती है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी and along with this Ethereum जल्दी प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, माइग्रेट हो जाएगा एंड आफ्टर दैट डेफिनेटली हमें ethereum का प्राइस काफ़ी ज़्यादा पंप होता हुआ नजर आ सकता है। एज ऑफ नाउ हमें ऐसे काफ़ी प्रोजेक्ट्स थे जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे थे जिनकी खुद की ब्लॉकचेन है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें पॉलीगन के बारे में, रिसेंटली हमें पॉलीगन के अंदर काफ़ी अच्छा स्पाइक अप देखने को मिला था। रीजन इसकी वहाँ पर बहुत ही मिनिमम फी लगती है। यही अगर हम ethereum की बात करें देन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हाई गैस फी लगती है, जिसके चलते जो ethereum है वो अभी काफ़ी कम लोग यूज़ करना स्टार्ट कर रहे हैं। And as of now in case Ethereum के अंदर गैस फी रिड्यूस हो जाएगी देन आफ्टर दैट डेफिनेटली इसका प्राइस काफ़ी अच्छा स्पाइक अप कर सकता है। And as you can see यहाँ पर इन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया है that it is expected on the fourth of August. So in case ऐसी सब चीज़ें होती है then definitely after this movement Ethereum के अंदर हमें काफ़ी अच्छा स्पाइक अप देखने को मिल सकता है। बट ऑल्सो इन केस हमें bitcoin के अंदर कुछ करेक्शन देखने को मिलती है then at that time definitely Ethereum के अंदर भी हमें कुछ करेक्शन देखने को मिल सकती है। एंड ऑल्सो अगर हम बात करें ethereum के एक नए वर्जन के बारे में which is Ethereum E I P three five five four जो कि इसी ईयर के अंदर लॉन्च हो सकता है। So it is expected to launch on one December and in case ऐसी सब चीज़ें होती है ethereum के अंदर देन डेफिनेटली ethereum का प्राइस यहाँ से काफ़ी ज़्यादा स्पाइक अप कर सकता है। बट मेक श्योर कि इनकेस आप अभी कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं देन आप बहुत ही छोटा सा अमाउंट इन्वेस्ट कीजिए। रीजन इज कि मार्केट अभी बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है and at this point of time आप कुछ भी श्योरिटी से नहीं कह सकते कि bitcoin का प्राइस यहाँ से कंफर्म अपवर्ड मूव करेगा या फिर डाउनवर्ड। देयर आर चांसेस कि bitcoin का प्राइस हमें यहाँ से कुछ ऊपर की ओर मूवमेंट लेता हुआ नजर आए, बट एज ऑफ नाउ हम यहाँ पर कोई भी कंफर्मेशन नहीं दे सकते। सो मेक श्योर कि इन केस आप कोई भी ट्रेड लेते हैं देन आप बहुत ही छोटी सी ट्रेड लीजिए एंड ऑल्सो इनकेस आप कोई भी टोकन्स के अंदर मिड टर्म या फिर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं then at that point of time आपको यहाँ पर बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। रीजन इज कि आज नहीं तो कल डेफिनेटली हमें bitcoin के अंदर कुछ रिकवरी देखने को मिलेगी एंड bitcoin यहाँ से काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। एंड इन केस bitcoin अच्छा परफॉर्म करता है then along with that Ethereum भी डेफिनेटली काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। सो लॉन्ग टर्म के अंदर डेफिनेटली ethereum का एक ब्राइट फ्यूचर है एंड ethereum काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को सोल्व कर सकता है। एंड ऑल्सो अगर हम ethereum की ही बात करें तो ethereum का जो नेटवर्क है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो हो रहा है। Reason is DeFi as well as NFTs. So अगर हम डीफाई की बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी इसकी जो टोटल लॉक्ड वैल्यू है that is nearly 55 billion dollar and जो मोस्टली डीफाई प्रोजेक्ट्स है वो सब ethereum के ऊपर वर्क कर रहे हैं एंड दैट्स हाउ जो ethereum नेटवर्क है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड हो रहा है। एंड ऑल्सो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि अभी ethereum के ऊपर bitcoin से भी ज़्यादा ट्रस्ट कर रहे हैं एंड इस तरह से हमें ethereum का प्राइस काफ़ी ज़्यादा स्पाइक अप करने को दिख सकता है। एंड अगर हम बात करें जिम क्रैमर के बारे में, जिन्होंने अभी ethereum के अंदर अपनी सारी अमाउंट यहाँ पर इन्वेस्ट की है, सो जो जिम क्रैमर है he is host of CNBC and also इन दिनों में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा ethereum के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट की है एंड ऑल्सो इन्होंने पास्ट के अंदर रिसेंटली अपने सभी बिटकॉइंस को सेल ऑफ किया था। तो इस तरह से ऐसे आपको काफ़ी ज़्यादा लोग देखने को मिल सकते हैं जो कि bitcoin को छोड़कर ethereum के ऊपर स्विच करना चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स भी देखने को मिल रहे हैं जो कि Ethereum as well as Bitcoin दोनों के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इस तरह से जो ethereum है डेफिनेटली वो यहाँ पर काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला है। एंड इनके साथ अभी ethereum के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं देन मेक श्योर कि आप बहुत ही छोटा सा पोर्शन यहाँ पर इन्वेस्ट कीजिए। मैं भी हमेशा अपने पोर्टफोलियो का एक छोटा सा पोर्शन हमेशा ethereum के अंदर रखती हूँ सो दैट मुझे वहाँ पर एक अच्छी इनकम अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती रहे। सो गाइस आई होप कि आपको यहाँ पर सब सिनेरियो क्लियर हुआ हो कि किस तरह भी ethereum परफॉर्म कर सकता है एंड आपका क्या ओपिनियन है ethereum को लेकर, please comment below. So that is it for this video. Thanks for watching this video. If you like today's episode then make sure to hit the like button and also subscribe to this channel for the regular crypto updates. Stay tuned for more videos. Bye bye, take care.